नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel Surya star one में स्वागत है। आज हम बात करेंगे पानी चेक करने के विधियों के बारे में। आखिर किन किन विधियों से ज़मीन के अंदर का पानी चेक किया जाता है। इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि भारत में किन किन प्राचीनतम आधुनिक पद्धतियों द्वारा borewell कराने से पहले इन विधियों का प्रयोग करके पानी चेक किया जाता है। हालाँकि इनमें से कोई हंड्रेड परसेंट प्रमाणित नहीं है। भारत पर, भारत में इसी विधियों के द्वारा ही पानी चेक किया जाता है। दोस्तों, खेती करने के लिए खेत के अतिरिक्त पानी एक मुख्य घटक है। अगर पानी नहीं तो हम ना ही खेती कर पाएँगे, ना ही जीवन जी सकेंगे। इसी पानी की उपलब्धता के लिए borewell, boring या ट्यूबवेल करवाते हैं, जिससे पानी उपलब्ध हो सके। इसलिए हम जहाँ पर borewell या boring करवाते हैं, वहाँ पर पानी लगेगा कि नहीं, यह चेक करवाने के लिए ये विधि का उपयोग किया जाता है। क्योंकि यह प्रक्रिया बहुत ही महँगी है तो ज़मीन के अंदर पानी को चेक करवाना अति आवश्यक है। आज हम उन्हीं विधियों के बारे में चर्चा करेंगे, जिनमें से कुछ विधियाँ इस प्रकार है, जिसे मैं बताने वाला हूँ कि किन किन विधियों के उपयोग से। तो बिना देरी किए आइए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप मेरे चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पहली विधि, पहले तो मटके ले लीजिए, मटके में पानी भर लीजिए। चार मटके ले लीजिए, उसमें पानी भर लीजिए। पानी भरने के बाद में उसको चार जगहों पर रख दीजिए, या खेत में या कहीं भी जहां आपको borewell point कराना है, borewell करवाना है वहां पर। उसके बाद चारों मटकों में आप पानी भर दीजिए और चार कोनों में रख दीजिए। जिस मटके में पानी आपको सुबेरे सबसे अधिक मात्रा में मिलेगी, उसी जगह आपका पानी का स्रोत सबसे अधिक मिलेगा। रात भर उसको रहने दीजिए, वहीं पे रहने दीजिए। उसके बाद में फिर आप सुबेरे जा कर के देखिए कि कौन से घड़े में, कौन से मटके में आप सबसे ज़्यादा पानी भरा हुआ है। जिसमें सबसे ज़्यादा अधिक पानी होगा वहाँ पे पानी का स्रोत सबसे ज़्यादा अधिक भी होगा। दूसरी विधि, यह पहली विधि के समान यह भी है। दी, दिया में हम तेल भर लेते हैं, उसके बाद में दिया जला लेते हैं। जलाने के बाद में फिर उसको चार कोनों में रख देते हैं। चारों कोनों में रखने के बाद में फिर उस दीपक को हम जला देते हैं। उसके बाद में फिर हम उसमें देखते हैं कि जी, जो दीपक सबसे अधिक समय तक जलेगा, वहाँ पर भी पानी का स्रोत बहुत अधिक माना जाता है। क्योंकि जब उस जगह पे नमी होती है और नमी होने की वजह से फिर जो दीपक है वो अधिक समय तक चलता है। और जिस जगह पर पानी का स्रोत नहीं होता है, उस जगह पर दीपक में जो तेल रहता है वो तेज़ी से ख़त्म होता है और तेज़ी से ख़त्म होने के बाद वो दिया जल्दी बुझता है। पर जहाँ पर पानी रहता है, जहाँ स्रोत रहता है, वहाँ पर ऐसा नहीं होता है, वहाँ पर दिया लंबे समय तक जलता है। पानी चेक करने की ये, यह भी एक विधि, बहुत अच्छी विधि है। यह है तीसरी विधि। इस विधि में हम नीम की टहनी को ले लेते हैं और टहनी को लेने के बाद में उस टहनी को हम वाई आकार में ऐसे आकार बनाते हैं। आकार बनाने के बाद में फिर उसको हम ज़मीन में धीरे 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 इस तरह से लेकर के चलते हैं, जहाँ पानी का स्रोत रहेगा, जहाँ पे भी पानी का स्रोत उसको मिलेगा, वो जो वाई आकार का जो नीम का जो डंडी है वो ना नीचे होने लग जाएगा। जैसे नीचे होने लग जाएगा तो ऐसे ऐसे टाइप का नीचे होने लग जाएगा। नीचे जहाँ पानी का स्रोत रहेगा वहाँ पे ऐसे नीचे होना शुरू हो जाएगा दोस्तों। यह है चौथी विधि। इस विधि में हम दो रॉड को एल आकार के लेते हैं, हाथ में इस तरह से पकड़ते हैं, उसके बाद में सीधे ऐसे धीरे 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 चलने लगते हैं। और जहाँ पे भी पानी का स्रोत हमको मिला, जहाँ पे पानी का जहाँ पे भी स्रोत हल्का सा भी अगर मिला तो वहाँ पे जो ये दो डंडी है, दो एल आकार के जो रॉड है, लोहे के दो रॉड है, वो क्रॉस हो जाएँगे। ऐसे क्रॉस हो जाएँगे दोस्तों, जैसे बता रहा हूँ ऐसे क्रॉस हो जाएँगे। क्रॉस होने के बाद में फिर ना, फिर हम वहाँ दोबारा भी चेक कर सकते हैं। तो जहाँ पे पानी का स्रोत रहेगा वहाँ पे ना ये क्रॉस होते ही जाएगा, क्रॉस होते ही जाएगा। तो आप समझ जाइए कि यहाँ पे पानी का स्रोत। यह पांचवी विधि है। इसमें तवे पे हम एक नारियल रखते हैं और नारियल रखने के बाद में फिर उसके ऊपर में हम बैठ के देखते हैं, बैठेंगे। जहाँ पे भी अगर पानी का स्रोत होगा तो वो नारियल अपने आप घूमने लगेगा और उस नारियल के ऊपर जो बैठा हुआ जो व्यक्ति है वो भी गोल घूमने लग जाएगा। यह भी विधि बहुत अच्छी मानी गई है। ऐसा मैंने देखा है, कई बार ऐसा देखा है जहाँ पे पानी का स्रोत ज़्यादा रहता है वहाँ तवे में ऐसे बैठता है, नारियल के ऊपर में जो इंसान बैठता है वो धीरे धीरे घूमने लगता है। ऐसा हालाँकि यह सभी के साथ नहीं होता है। जो पानी जो चेक करता है, जो विशेषज्ञ होते हैं, जो जानकार होते हैं, उन्हीं के द्वारा होता है। जो हर आदमी जो है ऐसे बैठेगा तो हर आदमी के साथ में ऐसा नहीं होगा या हर आदमी को ऐसे नहीं घुमा पाएगा। तो ये एक अपना अपना जो तरीका होता है उसको इसमें दिखाया गया। तो इसमें भी पानी चेक किया जाता है और अच्छा स्रोत भी मिलता है, ऐसे कई जगहों पे मैंने देखा है। तो ये भी एक विधि है दोस्तों कि पानी इस तरीके से भी चेक किया जाता है। ये छठवीं विधि है दोस्तों, इसको तो आप लोग अच्छे से जानते ही होंगे, आपने कई ऐसे वीडियो में देखा भी होगा कि नारियल को हाथ में लेते हैं, उसके बाद में फिर ऐसे चलते हैं, उसके बाद में नारियल सीधा हो जाता है। तो ऐसा तो ये भी माना गया है कि इस इस तरीके से भी पानी चेक किया जाता है। ये बहुत पुरानी विधि है, अधिकतर मैंने इस इसी विधि को अपनाते हुए देखा है लोगों को। और अधिकतर जहाँ पे भी borewell या जो भी है चेकिंग करने जाते हैं, जब point चेक करने के लिए जाते हैं तो सबसे पहले इसी विधि का उपयोग किया जाता है। अधिकतर मैंने इसी विधि का उपयोग ज़्यादा देखा है। ऐसे कई वीडियो है उसमें मैंने देखे हैं कि नारियल से ही पानी ऐसे चेक किया जाता है। तो ऐसे हाथ में लेकर इसको भी चलते हैं, जहाँ पे भी पानी ऐसे मिलना शुरू हो जाता है, यहाँ जहाँ पे उसका स्रोत रहता है वहाँ पे जो हाथ से ऐसे नारियल जो रहता है वो नारियल सीधा ऐसे हाथ में खड़ा होना शुरू हो जाता है। तो फिर इससे भी चेक किया जाता है कि हाँ चलो यहाँ पे पानी है, ऐसे इसमें भी पता चलता है दोस्तों। यह भी एक विधि है, यह भी एक बहुत अच्छी विधि है। भारत में इसी तरीके से चेक किया जाता है। ऐसे और भी कई विधि है जिसको मैं नहीं बता पा रहा हूँ, लेकिन यही इतने सारे विधि है, यही छः विधि आप लोगों को मैं बताया हूँ। इन छः विधि से भी पानी चेक किया जाता है और कई ऐसे विधियाँ हैं जिससे पानी चेक किया जाता है।